हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं तुषार Study Rumble पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज है सेकंड ऑफ अप्रैल यानी दो अप्रैल एंड चलिए शुरू करते हैं डिस्कस करना आज के daily current affairs. And I hope कि आपको कल किसी ने भी अप्रैल फूल नहीं बनाया होगा। Anyways for regular updates, daily quizzes and PDFs you can join the telegram channel, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And one more thing to tell you, देखिए कल आपको कोई भी करंट अफेयर का सेशन नहीं था, यानी फर्स्ट अप्रैल को आपके करंट अफेयर्स अपलोड नहीं हुए हैं, तो आपको उसकी चिंता नहीं करनी, आपको कोई लॉस नहीं होगा करंट अफेयर्स का। जो भी कल के करंट अफेयर्स होंगे हम उनको डेली के करंट अफेयर्स में कंपनसेट कर देंगे। रोज जो कल के करंट अफेयर्स होंगे उनके क्वेश्चन हम आगे के करंट अफेयर्स में एड ऑन करते चलेंगे डे बाय डे। ओके, तो आपको कोई लॉस नहीं होगा किसी भी फैक्ट का या नॉलेज का। चलिए अब शुरू करते हैं इस सेशन को without any delay. So alright, देखिए पहला क्वेश्चन है आपका आज का, recently who has won the international ranger award, यानी भी हाल ही में किसने अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार को जीता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस। सो देखिए इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा option number one Mahendra Giri. So Mahendra Giri को दिया गया ये पुरस्कार। और देखिए महेंद्र गिरी कौन है, एक रेंजर है ये, किसमें, राजा जी टाइगर रिजर्व में। तो राजा जी जो आपका टाइगर रिजर्व है इसमें क्या है, ये आपके एक रेंजर है, आपको पता होना चाहिए। और देखिए राजा जी टाइगर रिजर्व आपका कहाँ पर है ये भी आपको बताता हूँ मैं, ये आपका उत्तराखंड के अंदर आपको मिलेगा, ठीक है, ये आपको उत्तराखंड के अंदर, ये भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, who became the first Sri Lankan batsman to hit six sixes in an over, यानी अभी हाल ही में वो कौन से पहले श्रीलंकाई बैट्समैन बने हैं, बल्लेबाज बने हैं, जिन्होंने एक ही ओवर के अंदर छह छक्के लगाए, यानी छह बॉल पर छह छक्के लगाने वाले कौन से श्रीलंका के पहले बैट्समैन बने, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस। सो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा option number two Thisara Perera. So Thisara Perera बने श्रीलंका के ऐसे पहले बल्लेबाज जिन्होंने छह बॉल में छह छक्के मार के दिखाए हैं और काफी बड़ा अचीवमेंट होता है, ये आसान काम कतई नहीं है। एनीवेज कुछ फैक्ट्स जानते हैं श्रीलंका के बारे में जिससे आपके क्वेश्चन बन सकते हैं एग्जाम के अंदर। सो देखिए श्रीलंका की कैपिटल है आपकी श्री जयवर्धनेपुरे कोटे। अब देखिए काफी लोग कंफ्यूज करते हैं इसको कोलंबो के साथ, देखिए दोनों ही इसकी कैपिटल है, बट श्री जयवर्धने कोटे क्या इनकी जुडिशियल कैपिटल है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। और जिसकी कोलंबो है ये इनकी एग्जीक्यूटिव कैपिटल है, ठीक है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा देखिए यहाँ की करेंसी है आपकी रुपी, श्रीलंकन रुपी। एंड यहाँ के जो प्रेसिडेंट है यानी श्रीलंका के प्रेसिडेंट है गोटबया राजापक्षा। और आपसे प्राइम मिनिस्टर की बात करें तो इन्हीं के भाई है महेंद्र राजापक्षा, ठीक है, तो महेंद्र राजापक्षा जो कि इन्हीं के भाई हैं, ये यहाँ के क्या है, ये यहाँ के पीएम है यानी प्राइम मिनिस्टर, ओके, राजापक्षा। तो इतनी बात आपको पता ही होनी चाहिए। चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, first time Indian navy is going to participate in which French naval exercise, यानी भारतीय नौसेना किस फ्रांसीसी नौसैनिक अभ्यास में भाग लेगी पहली बार, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। तो देखिए यहाँ पर आपके ऑप्शंस। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा option number one La Perouse. तो देखिए ला पेराउस वो फ्रेंच नेवल एक्सरसाइज है जिसमें इंडियन नेवी पहली बार पार्टिसिपेट करेगी, आप ध्यान रखेंगे। चलिए कुछ फैक्ट्स जानते हैं इंडियन नेवी के बारे में जिससे आपके एग्जाम में सवाल बन सकते हैं।
सो देखिए इंडियन नेवी के कुछ फैक्ट्स हैं, जैसे कि नेवी डे हम कब बनाते हैं, फोर दिसंबर को बनाते हैं। फर्स्ट चीफ कौन थे हमारे इंडियन नेवी के, ये थे हमारे रामदास कटारिया, ये भी आपको पता होना चाहिए। और अभी करंट में चीफ है वो कौन है आपके, करमवीर सिंह। इसके अलावा आप कमेंट सेक्शन में कोई ये लिख के बताएंगे कि हमारे करंट में आर्मी और एयरफोर्स की चीफ कौन है, ये आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है। अच्छा देखिए इसके अलावा और कौन कौन से हमारी मिलिट्री एक्सरसाइज हम फ्रांस के साथ करते हैं। तो देखिए डेजर्ट नाइट जो कि अभी हाल ही में हुई है और गरुड़ा, ये दो एयरफोर्स की एक्सरसाइज जो हम करते हैं फ्रांस के साथ। इसके अलावा शक्ति हमारी क्या है, एक आर्मी की एक्सरसाइज जो कि हम फ्रांस के साथ करते हैं। और वरुण ला पेराउस के अलावा एक दूसरी एक्सरसाइज है वरुण नाम की, जो कि एक नेवल एक्सरसाइज जिसे हम फ्रांस के साथ पार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, who is the author of the book Bash on Regardless published recently, यानी भी हाल ही में प्रकाशित पुस्तक जिसका नाम है बैश ऑन रिगार्डलेस, इसके लेखक कौन है, क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं। यहाँ पर ये आपके ऑप्शन। तो देखिए इस क्वेश्चन का आपको करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका आपको करेक्ट आंसर होगा option number three general Pinto. So general Pinto है इसके राइटर, इसका नाम है बैश ऑन रिगार्डलेस। काफी अच्छी किताब है, आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं इसके बारे में। अच्छा देखिए इनके बारे में एक खास बात और क्या है, क्यों ये किताब इतनी इंपॉर्टेंट है, आपको क्यों पता होनी चाहिए, वो देखिए। ये जनरल पिंटो है, इनको मिल चुका है परम विशिष्ट सेवा मेडल, तो इसलिए काफी इंपॉर्टेंट किताब हो जाती है क्योंकि ये एक ऑलरेडी मेडल जीत चुके हैं। तो एक मेडल विनर के द्वारा किताब लिखी गई है, इसलिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आप ध्यान रखेंगे। जनरल पिंटो ने लिखी है बैश ऑन रिगार्डलेस, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which company has launch the A W S space accelerator for space startups, यानी स्पेस के क्षेत्र में जो स्टार्टअप्स होते हैं उसके लिए किस कंपनी ने इनमें से A W S space accelerator को शुरू किया, यानी प्रोग्राम को लॉन्च किया, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर क्या होगा, देखिए इसका आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर अमेजॉन, यानी अमेजॉन ने अभी भी शुरू किया है A W S space accelerator programme for space startups, आप ध्यान रखेंगे। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपका, who has won the 2020 Turing prize, यानी 2020 का ट्यूरिंग पुरस्कार किसने जीता, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस, एल्फ्रेड एहो, जेफरी उलमैन, या फिर बोथ यानी दोनों और ऊपर के ऑप्शंस, या फिर ओनली वन यानी एल्फ्रेड एहो। सो देखिए इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, option number three both one and two, यानी एल्फ्रेड एहो और जेफरी उलमैन दोनों ने ही जीता है इस साल का यानी 2020 का ट्यूरिंग प्राइज, आप ध्यान रखेंगे। अब देखिए ट्यूरिंग प्राइज क्या है, ये किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है इसके बारे में, ये बिल्कुल टॉप प्राइज है आपका कंप्यूटर साइंस की फील्ड में, और ये किसके नाम पर दिया जाता है, एलन ट्यूरिंग के नाम पे इसे दिया जाता है, जो कि एक ब्रिटिश मैथमेटिशियन थे, ठीक है। अच्छा देखिए फर्स्ट रेसिपिएंट कौन थे इस प्राइस के, ये थे आपके एलन पर्लिस। तो आप ध्यान रख पाएंगे एलन ट्यूरिंग के नाम पे दिया था और एलन पर्लिस को दिया गया था पहला ये प्राइस। आप रिलेट कर पाएंगे आराम से, एलन एलन दोनों में आ ही रहा है। एनीवेज चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, who inaugurated the Anandam the centre for happiness in IIM Jammu, यानी आईआईएम जम्मू के अंदर आनंदम नाम का सेंटर फॉर हैप्पीनेस किसने इनॉग्रेट किया, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं। यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस।
सो देखिए इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर टू रमेश पोखरियाल, जो कि हमारे क्या है एजुकेशन मिनिस्टर है। इन्होंने अभी अभी इनॉग्रेट किया है आनंदम, जो कि क्या है एक centre for happiness in IIM Jammu, आप ध्यान रखेंगे। अब देखिए जम्मू आए तो कुछ जम्मू एंड कश्मीर के फैक्ट्स जान लेते हैं। सो देखिए जम्मू एंड कश्मीर का फैक्ट्स क्या है। देखिए जम्मू एंड कश्मीर आपका यूटी बना है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2019 के अंदर। इसके अलावा यहाँ के एलजी कौन है, लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, यहाँ आपके मनोज सिन्हा। इसके अलावा देखिए यहाँ पे नेशनल पार्क कौन कौन से हैं, Salim Ali national park, Dachigam national park and Kishtwar national park. Then इसके बाद देखिए यहाँ पे अभी हाल ही में हीरत नाम का फेस्टिवल बनाया गया, जिसको हम कहते हैं वटकनाथ पूजा। आप कह सकते हैं जो शिवरात्रि होती है हमारे यहाँ पर, इसी को वहाँ पे वटकनाथ पूजा या फिर हीरत फेस्टिवल के नाम से बनाया जाता है। इसके अलावा देखिए यहाँ का एक फेमस डांस, इसका नाम क्या है, राव। काफी बार आपके एग्जाम में पूछा गया, तब ध्यान रखेंगे इस बात को। चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, who has been inducted into the hall of fame 2021 by W W E, यानी डब्ल्यू डब्ल्यू ई द्वारा हॉल ऑफ फेम 2021 में किसे शामिल किया गया, क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं। यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस। तो देखिए इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री खली। सो जो आपको बताओ खली जो कि एक डब्ल्यू डब्ल्यू ई बॉक्सर है, इनको अभी भी शामिल किया गया है 2021 हॉल ऑफ फेम में डब्ल्यू डब्ल्यू ई के। चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, recently which country has opened its two visa centres at Delhi and Mumbai, यानी भी हाल ही में किस कंट्री ने यानी किस देश ने अपने दो वीजा सेंटर्स को खोला दिल्ली और मुंबई के अंदर। सो देखिए यहाँ पर ये आपके options, Iran, Saudi Arabia, Russia या फिर नॉर्थ कोरिया। सो देखिए इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री रशिया, यानी रशिया ने ओपन किए हैं अभी अभी दो वीजा सेंटर्स है दिल्ली एंड मुंबई, आप ध्यान रखेंगे। चलिए कुछ फैक्ट्स देखते हैं रशिया के बारे में। तो देखिए रशिया की कैपिटल क्या है, मॉस्को है। यहाँ की करेंसी है रूबल, पता ही होना चाहिए आपको। प्रेसिडेंट है यहाँ के व्लादिमीर पुतिन। इसके अलावा देखिए रशिया में एक जगह है जिसका नाम है क्या, ओयम्याकोन। सो ओयम्याकोन वर्ल्ड की कोल्डेस्ट इनहेबिटेड प्लेस है, ठीक है, आप ध्यान रखेंगे इस बात को। चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, recently who has been appointed as the CTO of Wipro, यानी भी हाल ही में विप्रो कंपनी के सीटीओ के तौर पे किसे नियुक्त किया गया, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस। सो देखिए इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन सुभा ततावर्ती। सो सुभा ततावर्ती को अभी अभी अपॉइंट किया गया था सीटीओ ऑफ विप्रो कंपनी, आप ध्यान रखेंगे। इनके बारे में कुछ बात बता दूं मैं आपको, जो सुभा ततावर्ती हैं ये आपकी फॉर्मर एग्जीक्यूटिव है वॉलमार्ट की, ठीक है, ये फॉर्मर एग्जीक्यूटिव भी हैं आपकी किस कंपनी की, वॉलमार्ट की। तो क्वेश्चन आपसे यही पूछ सकता है कि बताइए कौन सी वो फॉर्मर एग्जीक्यूटिव है वॉलमार्ट की जिन्हें अभी भी सीटीओ अपॉइंट किया गया विप्रो का, तो आपके लिए थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है। तो वॉलमार्ट की क्या है, फॉर्मर एग्जीक्यूटिव है। चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, recently where Maharaja Chhatrasal convention centre has inaugurated, यानी भी हाल ही में किस जगह पर महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया गया, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस। सो देखिए इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा option number two Khajuraho. So Khajuraho में आपका अभी अभी खुला है महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर, आप ध्यान रखेंगे इस बात को। चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, who has won the Saraswati Samman 2020, यानी 2020 का सरस्वती सम्मान किसने जीते, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस। सो देखिए इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री Doctor Sharan Kumar Limbale. So doctor Sharan Kumar Limbale ने जीता है सरस्वती सम्मान 2020 का, आप ध्यान रखेंगे इस बात को। चलिए अब आगे चलते हैं, डिस्कस करते हैं क्वेश्चन फॉर यू जो दिया गया था आपको लास्ट क्लास में करने के लिए। सो देखिए लास्ट क्लास में आपका क्वेश्चन फॉर यू था, who was the first Nawab of Bengal, यानी बंगाल के पहले नवाब कौन थे, क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। और ये जो क्वेश्चन था आपका SSC सीएचएसएल के एग्जाम में आपसे पूछ लिया गया था, तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका मॉडर्न हिस्ट्री से। और देखिए काफी सारे बच्चों ने इसका करेक्ट आंसर किया और कुछ बच्चे तो ऐसे हैं जो काफी पंक्चुअली आंसर करते हैं और मुझे पर्सनली काफी खुशी भी होती है देखिए कि भाई बच्चे इतने डिसिप्लिन के साथ देख रहे हैं, आंसर कर रहे हैं। और ये चीज़ मैं आपसे भी कहूँगा जो बच्चे आंसर नहीं करते आप भी आंसर किया कीजिए, क्योंकि जब आप आंसर करेंगे तो आप कुछ सीखेंगे नया, चाहे गलत हो या सही उससे मतलब नहीं, बट आप आंसर जरूर करें कॉमेंट सेक्शन के अंदर अपना। एनीवेज देखिए इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री मुर्शिद कुली खां, यानी मुर्शिद कुली खां आपके पहले नवाब ऑफ बंगाल बने, आपको पता होना चाहिए। चलिए अब आगे चलते हैं, देखते हैं आज का क्वेश्चन फॉर क्या आप लोगों के लिए। सो ऑल राइट, देखिए अब आ चुके हैं हम रेड स्लाइड के ऊपर, यानी जो मेरा साथ था वो खत्म। और आज का क्वेश्चन फॉर यू देखिए क्या आप लोगों के लिए, आज का क्वेश्चन फॉर यू आप लोगों के लिए, on which river Nizam Sagar dam is, यानी निजाम सागर डैम आपका किस नदी के ऊपर, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। और ये क्वेश्चन आपका SSC सीजीएल के अंदर आ गया था, तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ज्योग्राफी से, इंडियन ज्योग्राफी से। और यहाँ पे आपके ऑप्शन क्या है, बेतवा, घटप्रभा, पेनार या फिर मजीरा। सो इन चारों ऑप्शंस में से चूज करके आपको एक करेक्ट आंसर लिखना है कमेंट सेक्शन के अंदर, और आंसर जरूर करें क्योंकि यहाँ से आपकी नॉलेज टेस्ट होती है। चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक इस तरह से पढ़ते रहिए, नोट्स बनाते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना।